नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News. मैं हूं निधि आपके साथ और स्वागत है आपका MP News के इस खास सेगमेंट में। बात हम करने वाले हैं प्रवासी भारतीय सम्मेलन को लेकर ही। 8 जनवरी से ये सम्मेलन शुरू हुआ जो आज भी जारी है और आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद इंदौर पहुंचे हैं। इस सम्मेलन के दौरान पीएम मोदी का संबोधन भी काफी चर्चाओं में है। अब इस संबोधन में क्या कुछ खास रहा वो जानने के लिए आइए सीधे जुड़ते हैं मेरे सहयोगी सुनील के साथ। सुनील, आपसे जानना चाहेंगे, इंदौर में प्रवासी भारतीय सम्मेलन के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो संबोधन दिया उसमें सबसे पहले ये बताइए कि NRIs को लेकर क्या कुछ कहा उन्होंने।
जी, इंदौर में प्रवासी भारतीय सम्मेलन की शुरुआत हो चुकी है। ये सत्रहवां प्रवासी भारतीय सम्मेलन है जो कि कोरोना काल के बीतने के चार साल बाद एक बार फिर से भव्य स्वरूप में शुरू हुआ है। तो इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दूसरे दिन शामिल हुए और दूसरे दिन उन्होंने प्रवासियों को संबोधित किया। सबसे पहले उन्होंने देश की 130 करोड़ जनसंख्या की तरफ से उन्होंने उनका अभिनंदन किया और बताया कि जहाँ-जहाँ भी प्रवासी भारतीय रहते हैं, भारतीय संस्कृति को आगे बढ़ाते हैं। उन्होंने पूरे देश को एक वसुधैव कुटुम्बकम की भावना से परिपूर्ण बताया और बताया कि पूरा जो विश्व है वो एक परिवार है और परिवार की जिस भावना को भारतीय वहाँ लेकर लेकर जाते हैं उसी परंपरा को आगे बढ़ा रहे हैं। इसी तरह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनका अभिनंदन किया और बताया कि वो इसी परंपरा को आगे बढ़ाते रहें। जी।
जी, आ, क्या सुनने में ये भी आया है कि इंदौर का नाम उनके संबोधन में काफी बार आया है। इंदौर को लेकर किस तरह के विचार थे उनके?
जी, इंदौर को उन्होंने एक नया दौर बताया जो कि समय से एक कदम आगे चलता है। इसी तरह अपने भाषण में उन्होंने जिस तरह से इंदौर की तारीफ की वो काफ़ी महत्वपूर्ण है इंदौर के लिए, क्योंकि इंदौर के खान पान की उन्होंने तारीफ की। उन्होंने कहा कि यहाँ का जो पोहा है और यहाँ की जो कचौरी है और ये इस तरह से जो अलग अलग व्यंजन है वो काफ़ी खास है। उन्होंने प्रवासी भारतीयों से कहा कि वो अगर इसका स्वाद चखते हैं तो इसे कभी भूलेंगे नहीं। जी।
जी, और आगे की अगर हम बात करें, अभी लंच तक तो पीएम मोदी का इंदौर में ही प्रोग्राम्स अपडेटेड है, लेकिन इसके बाद क्या वो उज्जैन की तरफ रुख करने वाले हैं? आगे की क्या प्लानिंग है?
नहीं नहीं, इस जगह ये महत्वपूर्ण है। उन्होंने उज्जैन की तरफ नहीं, उन्होंने प्रवासी भारतीयों से अनुरोध किया है कि महाकाल लोक का भव्य स्वरूप वो देखने जाएं और देखें कि बाबा महाकाल का स्वरूप अब कितना भव्य हो चुका है, क्योंकि इंदौर के आसपास की जितनी भी भव्यता है उसको चाहते हैं कि उसको एक्सप्लोर करें। सारे जितने भी NRI हमारे आए हैं उसमें महाकाल लोक सबसे महत्वपूर्ण है, जिसका कि लोकार्पण खुद पीएम मोदी ने किया था। इसीलिए उन्होंने प्रवासी भारतीयों को कहा कि जाकर वो हमारी जो भव्यता, हमारी सांस्कृतिक विरासत है उसको देखें। जी।
जी, तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो प्रवासी भारतीय सम्मेलन जो इंदौर में हो रहा है, इंदौर वासियों के लिए भी एक सम्मान की बात है। पीएम मोदी का यहाँ आना, इंदौर की इतनी तारीफ करना, यहाँ के स्वाद की, यहाँ के व्यंजन की तारीफ करना, ये सब इंदौर को एक और नई यहाँ पर हम कह सकते हैं पहचान दे रहा है। अब ऐसे में इस सम्मेलन में क्या कुछ होता है आगे वो भी अपडेट्स हम आपको जरूर देंगे। फिलहाल सुनील, इन तमाम जानकारियों के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। MP News पर अन्य खबरें लगातार जारी है, आप भी बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए MP News. धन्यवाद। एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।